हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Ramesh Kumar Tamboli, assistant professor of zoology, Kirorimal government arts and science college Raigarh, आप सभी का इस लेक्चर वीडियो सेशन में स्वागत करता हूं। आज हम BSc पार्ट 1 zoology के Paper - 2 Unit 2 के Chapter 1 FISHES के अंतर्गत PARENTAL CARE IN FISHES का अध्ययन करने जा रहे हैं। FISHES में PARENTAL CARE का अध्ययन करने के लिए हमने विषय वस्तु को इन बिंदुओं पर केंद्रित किया है। First, definition of parental care, second, status of parental care, third, types of parental care, fourth, methods of parental care and fifth, merits and demerits of parental care. यहाँ PARENTAL CARE के विभिन्न मेथड्स के अंतर्गत हम deposition of eggs in suitable places, deposition of eggs in nest, concealing eggs and young ones, mermaid purse, viviparity और ओवो विविपैरिटी का अध्ययन करेंगे। PARENTAL CARE को पैतृक रक्षण भी कहा जाता है। PARENTAL CARE को इस तरीके से डिफाइन किया जा सकता है। Parental care means the nursing of eggs and young ones by their parents. माता-पिता के द्वारा अपने अंडों और शिशुओं की देखभाल करना ये PARENTAL CARE कहलाता है। यहाँ अंडों व शिशुओं का पेरेंट्स के द्वारा तब तक देखभाल करना या CARE करना जब तक वे स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करने और शत्रुओं से स्वयं अपनी सुरक्षा करने में सक्षम नहीं हो जाते, यह प्रक्रिया PARENTAL CARE कहलाती है। Any behaviour pattern in which a parent invest time and energy in feeding and protecting their young ones is called parental care. अर्थात पेरेंट्स का वह व्यवहार जिसमें वे अपने शिशु मछलियों की सुरक्षा एवं भोजन हेतु समय और श्रम का नियोजन करते हैं, यह PARENTAL CARE कहलाता है। An association between the parents and their offspring so as to increase the chances of survival of their young ones is called parental care. All the post-spawning care afforded by the parents is called parental care. Spawning के बाद, अंडे देने के बाद जो भी देखभाल पेरेंट्स के द्वारा किया जाता है वह PARENTAL CARE कहलाता है। Taking care or giving much attention on eggs and young ones is called parental care. तो ये PARENTAL CARE की परिभाषा हुई। आइए अब हम देखें status of parental care specially in fishes. यदि PARENTAL CARE करने वाले FISHES की हम ग्रेडिंग करें तो इसके चार ग्रेड या चार स्तर हमें देखने को मिलते हैं। पहला, FISHES विच नेवर CARE, अर्थात FISHES जो अपने अंडों और शिशुओं की देखभाल और सुरक्षा नहीं करते हैं। दूसरा, care only by the male fish, female not involve in care, अर्थात मेल अंडों और शिशुओं की देखभाल करता है और फीमेल पेरेंटिंग में किसी तरह की भागीदारी नहीं रखती। Third, care by both male and female, male और फीमेल दोनों संयुक्त रूप से अपने अंडों और शिशुओं की देखभाल करते हैं। Fourth, care only by female, male not involve in parenting. Fishes में केवल फीमेल अपने अंडों और शिशुओं की देखभाल और सुरक्षा करती है। इस प्रक्रिया में मेल का कोई इन्वॉल्वमेंट या भागीदारी नहीं होती। दूसरा हम देखें percentage of fishes involve in parental care. Fish की कुल पॉपुलेशन में से यदि हम ये देखें कि कितने प्रतिशत FISHES PARENTAL CARE में इन्वॉल्व होती हैं, उनका कारण क्या है, तो इसे भी हम तीन समूह में बांट सकते हैं। पहला, FISHES विच नेवर CARE, अर्थात FISHES जो अपने एग्स और शिशुओं की देखभाल नहीं करती हैं। और इसका कारण ये है कि ये FISHES बहुत अधिक संख्या में अंडे देती हैं, इसलिए इनमें जीने के अवसर पर्याप्त होते हैं और ये उनकी पेरेंटिंग या पोस्ट स्पॉनिंग CARE नहीं करती हैं। Second, fishes care their eggs only. सत्रह प्रतिशत FISHES ऐसी हैं जो औसत संख्या में अंडे देती हैं और इसलिए वो अपने अंडों की देखभाल करती हैं। और थर्ड है fishes care eggs and new ones. छः प्रतिशत FISHES ऐसी हैं जो बहुत ही कम संख्या में अंडे देती हैं और इसलिए वो अपने अंडे और उनसे विकसित हुए शिशुओं की पूरी तरह से देखभाल और सुरक्षा करती हैं। टाइप्स ऑफ PARENTAL CARE. अंडे और शिशुओं की पेरेंटिंग में भागीदारी या सहभागिता के आधार पर PARENTAL CARE को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला, मैटरनल CARE, जिसमें केवल फीमेल अपने अंडे और शिशुओं की देखभाल करती है। दूसरा, पैटर्नल CARE, इसमें केवल मेल अंडे और शिशुओं की देखभाल के लिए कार्य करता है। और तीसरा, बाई PARENTAL CARE, जिसमें मेल और फीमेल दोनों संयुक्त रूप से पेरेंटिंग के कार्य का निर्वहन करते हैं। और बाई PARENTAL CARE में मेल और फीमेल एक साथ या मेल और फीमेल अल्टरनेट क्रमिक रूप से एक के बाद एक अपने अंडे और शिशुओं की देखभाल की जिम्मेदारी पूरी करते हैं। Classification of parental care. Parental care को मुख्य रूप से दो प्रमुख भागों में बांटा जा सकता है। पहला, इनडायरेक्ट मेथड, और इस इनडायरेक्ट मेथड में अंडे या शिशुओं को अपने शरीर से परे दूर रख करके उनका CARE या पेरेंटिंग की जाती है। इसे इनडायरेक्ट मेथड कहा जाता है। यह इनडायरेक्ट मेथड तीन तरह का होता है। पहला, deposition of eggs in suitable places, किसी अनुकूल जगह पर अंडे देकर उन्हें सुरक्षित रखना।
दूसरा, deposition of eggs in nest, nest बनाकर, घोंसले या घरौंदे बनाकर उसके अंदर अंडे देना और उन्हें सुरक्षा प्रदान करना। और तीसरा है मरमेड पर्स। ये एक तरह का पर्स या बैग जैसी रचना होती है जो फीमेल के शरीर के द्वारा सिक्रीट करके बनाई जाती है और फीमेल फर्टिलाइज एग को उन्हीं पर्स के अंदर रख करके उन्हें पानी में स्वतंत्र छोड़ देती है। तो ये पर्स कहलाता है मरमेड पर्स। PARENTAL CARE का दूसरा प्रकार यह डायरेक्ट मेथड कहलाता है। इस मेथड में अंडे शिशुओं को पेरेंट्स अपने शरीर के पास या शरीर पे रख करके उनकी देखभाल और सुरक्षा करते हैं। यह डायरेक्ट मेथड भी तीन तरह का होता है। पहला, concealing eggs and young ones, अंडों और शिशुओं को अपने शरीर के करीब रखना या उन्हें छिपा करके रखना। दूसरा, विविपेरिटी, शिशुओं को जन्म देना। और तीसरा है ओवो विविपेरिटी, जहां अंडे शरीर के अंदर ही निषेचित होने के पश्चात सुरक्षित रखे जाते हैं और उनका विकास भी वहीं होता है और अंत में अंडे के अंदर विकसित हुए शिशु एग शेल को तोड़ करके मदर की बॉडी से बाहर निकल आते हैं। यह ओवोविविपेरिटी कहलाता है। आइए विस्तार से अब हम PARENTAL CARE के विभिन्न प्रकारों का अध्ययन करते हैं। Methods of parental care in fishes के अंतर्गत जो पहला प्रकार है उसे हम कहते हैं deposition of eggs in suitable places, अनुकूल स्थानों पर अंडे देना। मछलियों द्वारा अपने ही आवास में किसी अनुकूल और सुरक्षित स्थान पर जाकर के अंडे देने की प्रक्रिया को हम कहते हैं अनुकूल और सुरक्षित स्थान का चयन कर अंडे देना। इसके उदाहरण इस तरह से हैं। कार्प FISHES ये चिपचिपे आवरण के साथ अंडे देकर उन्हें समूह में रखते हुए किसी पत्थर, ठोस आधार या जलीय पौधों पर चिपका देती हैं और यहाँ वो अंडे पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। इस चित्र में हम देख सकते हैं कि अंडे इस जलीय वीड या पौधे की पत्तियों के ऊपर रख करके समूह के रूप में चिपका करके रखे गए हैं और ये अंडे यहाँ पर पूरी तरह से सुरक्षित होते हैं।
येलो पर्च, यह फिश एक पतली झिल्लीदार और खोखली धागे जैसी रचना का स्राव करती है, सिक्रीशन करती है और उसके अंदर अपने अंडों को रख करके सुरक्षित छोड़ देती है। इस येलो पर्च में जो रचना स्राव करके बनाई जाती है वो इस तरह से खोखली होती है और इसी के अंदर वह निषेचित अंडों को रख देती है और रखने के बाद इसे स्वतंत्र कर देती है और यह जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है वह किसी आधार पर जाकर के चिपक जाता है। क्योंकि इसका स्वाद डिस्टेस्टफुल होता है, अप्रिय होता है, इसलिए पानी में फ्लोट करते समय भी दूसरे तरह के जंतु या मछलियां इन्हें खाना पसंद नहीं करती हैं और इसलिए ये पूरी तरह से इसके अंदर सुरक्षित होते हैं। एक्सोकीटस स्कीपर्स, ये अपने किडनी से एक तरह का चिपचिपा धागेनुमा पदार्थ रिलीज करती हैं और ये पदार्थ पानी के संपर्क में आकर के लगभग ठोस और लचीला हो जाता है। इस धागे जैसी रचना में फीमेल अब फर्टिलाइज एग को क्रमिक रूप से चिपका देती है तथा इस धागे जैसी रचना को जिसमें अंडे चिपके हुए हैं उसे किसी चट्टान पर ले जा करके या किसी जलीय पौधे पर ले जा करके वह चिपका देती है। इस तरह से ये अंडे इस धागे नुमा रचना पर संलग्न रहते हुए पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। कॉमन कार्प, जिसे साइप्रिनस कार्पियो भी कहा जाता है, इसके अलावा पाइक इत्यादि मछलियां अपने अंडे सघन जलीय वनस्पतियों वाले स्थान पर जाकर के देती हैं। आवास में जहां एक्वेटिक वीड्स की सघनता होती है उस स्थान पर जाकर के ये अपने अंडों को उस जलीय वीड में या खरपतवार में, घास इत्यादि में डिपॉजिट कर देती हैं, चिपका देती हैं। क्योंकि यह स्थान सघन होता है इसलिए अंडे पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। फीमेल रोडियस फिश, इसमें अंडों को सुरक्षित रखने की एक नई प्रक्रिया और विधि हमें देखने को मिलती है। फीमेल रोडियस फिश निषेचित अंडों को अपने ओविपॉजिटर के द्वारा यूनियो के या किसी गैस्ट्रोपोड के खाली पड़े हुए शेल के अंदर रिलीज कर देती है और अंडों को खाली पड़े हुए शेल के अंदर ट्रांसफर करने के लिए फीमेल के बॉडी में एक तरह की खोखली ट्यूब पाई जाती है जो उसके शरीर के साथ संलग्न रहती है और अंडों को वो इन्हीं खोखली ट्यूब के माध्यम से वो किसी गैस्ट्रोपोड या यूनियो इत्यादि के शेल के अंदर, कवच के अंदर स्थानांतरित कर देती है और इस तरह ये अंडे इस शेल के अंदर पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। तो ये सारे के सारे स्थान अंडे को देने के लिए या दिए गए अंडों को सुरक्षित रखने के लिए पूरी तरह से अनुकूल होते हैं। दूसरा हम देखें deposition of eggs in nest, अर्थात घोंसले बना करके उनमें अंडे दिए जाते हैं और ये अंडे घोंसले के अंदर पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। आइए हम देखें कि FISHES कितने तरह की नेस्ट या घोंसले बनाती हैं। पहले तरह का नेस्ट यह बबल नेस्ट कहलाता है। बेटा नाम की जो FISHES है, यह FISHES फर्टिलाइज्ड एग को अपने मुंह में एकत्रित करती है और एकत्रित करने के बाद मुंह से ही म्यूकस अर्थात चिपचिपे पदार्थ को बाहर निकालते हुए उनसे हवा के बुलबुले बनाती है और हवा के बुलबुलों के भीतर ही वह अपने अंडों को रख देती है और ये जो बुलबुले जिनके अंदर अंडे रखे हुए हैं, इन्हें ही बबल नेस्ट कहा जाता है। ये बबल नेस्ट चूंकि हवा के बुलबुलों के द्वारा निर्मित होते हैं, इसलिए ये हल्के होते हैं और हल्के होने के कारण ये पानी की सतह पर तैरते रहते हैं और इस दरमियान जो मेल FISHES है वह इनकी पूरी तरह से रक्षा और सुरक्षा भी करता है। चाइनीज पैराडाइज FISHES, जिसको मैक्रोपोडस कहा जाता है, यह भी हवा के बुलबुले बनाकर उसमें अंडे देती है तथा मेल FISHES ही इनकी पूरी तरह से सुरक्षा करते हैं। इस चित्र में हम देख रहे हैं कि यह जो FISHES है जो हवा के बुलबुलों के माध्यम से म्यूकस का इस्तेमाल करते हुए बबल नेस्ट बना रही है और इस नेस्ट के अंदर वो अपने अंडों को डिपॉजिट कर रही है। यही कहलाता है बबल नेस्ट। आइए दूसरे प्रकार के नेस्ट के बारे में देखें। यह वीड नेस्ट कहलाता है और वीड नेस्ट बनाने के लिए जो जलीय घास पौधे इत्यादि होते हैं उनका उपयोग किया जाता है। आस्फ्रोनेमस गौरेमी यह FISHES जलीय पौधों के भागों का उपयोग करते हुए पॉन्ड के किनारे नेस्ट बना करके उसमें अंडे देती है और मेल और फीमेल इस नेस्ट में रखे गए अंडों का दोनों संरक्षण करते हैं, उसकी सुरक्षा करते हैं। इस चित्र में हम देख सकते हैं ये छोटे-छोटे नेस्ट जो बने हुए हैं ये एक्वेटिक वेजिटेशन का इस्तेमाल करते हुए बने हुए हैं और इन्हीं नेस्ट को वीड नेस्ट कहा जाता है और फीमेल इन्हीं वीड नेस्ट के अंदर अपने अंडों को डिपॉजिट करती है और ये अंडे इन्हीं नेस्ट के भीतर पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। और इस दरमियान जब तक इन अंडों से शिशु विकसित होकर के बाहर नहीं आ जाते हैं, मेल और फीमेल फिश दोनों इसकी रक्षा और सुरक्षा करते हैं। तो इस तरह इनकी पेरेंटिंग वीड नेस्ट के माध्यम से की जाती है। स्टिकल बैक फिश गैस्ट्रोस्टियस इसका जूलॉजिकल नेम है। प्रजनन काल में मेल स्टिकल बैक फिश इसके शरीर में कई तरह के परिवर्तन होते हैं और उसमें जो महत्वपूर्ण परिवर्तन है वो इसके रंगों का परिवर्तन होता है। स्टिकल बैक फिश के शरीर का जो रंग होता है प्रजनन काल में वह नया हो जाता है, काफी आकर्षक और चटकीला हो जाता है। और यह मेल फिश जलीय पौधों के विभिन्न भागों से छोटे-छोटे हिस्सों को इकट्ठा करते हुए उनका उपयोग कर वह जलीय पौधों के बीच में ही बैरल के आकार का, ढोलक के आकार का ही नेस्ट का निर्माण करता है। और जब नेस्ट पूरी तरह से निर्मित हो जाता है तब वह फीमेल को आकर्षित करता है इस नेस्ट के अंदर आकर अंडे देने के लिए। और जैसे ही फीमेल इस बैरल शेप्ड नेस्ट के अंदर आकर के अंडे देती है, मेल उन्हें तुरंत फर्टिलाइज या निषेचित कर देता है और निषेचित करने के बाद वह पुनः दूसरी फीमेल को आकर्षित करता है इसी नेस्ट में आकर अंडे देने के लिए और इस प्रक्रिया को वह कई बार दोहराता है। तत्पश्चात जब ये barrel shaped nest fertilise egg से पूरी तरह भर जाता है तब मेल उसकी तब तक सुरक्षा करता है जब तक उन अंडों से हैचिंग के उपरांत नए शिशु बाहर नहीं आ जाते हैं। बोफिश, जूलॉजिकल नेम एमिया कल्वा, यह भी वीड नेस्ट का निर्माण करती है। एमिया कल्वा प्रजनन काल में या ब्रीडिंग सीजन में जलीय पौधे वाले स्थानों पर चले जाते हैं और जाने के बाद जो मेल फिश है, जो आकार में छोटा होता है, वह जलीय पौधों के बीच में गोल गोल घूमता है और इस घूमने के कारण से वह जलीय पौधों को दूर हटाते जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप उस स्थान पर एक सर्कुलर नेस्ट बन जाता है। इसी सर्कुलर नेस्ट में फीमेल आकर के अंडे देती है और उन अंडों को फीमेल साथ में ही रहते हुए फर्टिलाइज कर देता है और इन फर्टिलाइज एग को जो इस सर्कुलर नेस्ट में रखे गए हैं, मेल उनकी तब तक सुरक्षा करता है जब तक उन अंडों से हैचिंग होकर के शिशु बाहर निकल करके स्वतंत्र नहीं हो जाते हैं। इस चित्र में हम देख रहे हैं ये एक्वेटिक वेजिटेशन है और यहीं पर जो मेल बोफिन है, फिश है, वो आकर के ऐसा गोल गोल घूमती है और घूमने के कारण से ये जो जगह होती है ये खाली हो जाती है और इस खाली जगह का जो शेप होता है वो सर्कुलर होता है, इसलिए इसको सर्कुलर नेस्ट कहा जाता है। इसी सर्कुलर नेस्ट में फीमेल आकर के अंडे देती है, उन अंडों को मेल फर्टिलाइज करता है और इन फर्टिलाइज एग की मेल तब तक सुरक्षा करता है जब तक उन अंडों के भीतर शिशु विकसित होकर के हैचिंग के द्वारा बाहर न निकल जाएं। फ्रेश वाटर सनफिश, ये जो सनफिश है उसमें मेल प्रजनन काल में, ब्रीडिंग सीजन में जलीय पौधों के छोटे-छोटे टुकड़े और कंकड़ों को एकत्रित कर अपने शरीर से एक तरह का चिपचिपा पदार्थ सिक्रीट करता है जो उन सबको बांधते हुए, स्टिक करते हुए नेस्ट का निर्माण करता है। जब ये नेस्ट निर्मित हो जाता है उसके पश्चात फीमेल वहां आती है और आने के बाद वह मेल के द्वारा बनाए गए नेस्ट को बाहर की ओर फैला करके उसका आकार बेसिन की तरह बना देती, उसे चौड़ा कर देती है और तत्पश्चात फीमेल उसमें अंडे देती है और उन अंडों को मेल फर्टिलाइज करता है। फर्टिलाइजेशन के पश्चात मेल अपनी किडनी से एक तरह का चिपचिपा द्रव रिलीज करता है और फर्टिलाइज एग को पूरी तरह से ढक देता है, कवर कर देता है और साथ ही साथ उसे हेचिंग होने तक इन अंडों की पूरी तरह से रक्षा और सुरक्षा भी करता है। इस चित्र में हम देख रहे हैं कि ये जो फीमेल फिश है, ये फीमेल फिश इस स्थान पर इन एक्वेटिक वीड्स और कंकड़ों को बाहर की ओर ढकेल रही है, जिसके कारण से ये जगह एक कप या प्याले जैसी बन जा रही है और इसी नेस्ट को कहा जाता है बेसिन नेस्ट।
तीसरे प्रकार का नेस्ट यह पिट नेस्ट या बरो कहलाता है। सैल्मन फिश जो समुद्रों में पाई जाती है वह नदियों में प्रवास करके उन स्थानों पर पहुंचती है जो स्थान उथले होते हैं और उथले स्थान पर पहुंच करके मेल और फीमेल ये ब्रीडिंग करते हैं और ब्रीडिंग के पश्चात फीमेल उस स्थान के बॉटम पर जो रेत या कंकड़ इत्यादि हैं उनको बाहर की ओर ढकेल करके एक पिट या गड्ढे जैसी रचना बनाती है। इस रचना को पिट नेस्ट कहा जाता है। तत्पश्चात अंडे उसी नेस्ट के अंदर रख दिए जाते हैं। अंडे देते समय मेल उन एग्स को पूरी तरह से फर्टिलाइज भी कर देता है। यहाँ पर यह ध्यान देना ज़रूरी है कि ये जो सैल्मन फिश हैं इनमें ब्रूडर्स अर्थात मेल और फीमेल जो ब्रीडिंग के योग्य होते हैं वो समुद्र से नदियों की ओर प्रवास कर जाते हैं और नदियों के उस भाग में जो उथला होता है जहाँ पर पानी की धारा लगभग सामान्य होती है उन जगहों पर जाकर के पिट नेस्ट बना करके वहाँ जब फीमेल अपने अंडे रिलीज करती हैं तो मेल उन्हें फर्टिलाइज करता है और वो फर्टिलाइज एग उसी पिट में छोड़ दिए जाते हैं, सुरक्षित रख दिए जाते हैं। स्पॉनिंग के बाद या अंडे देने के बाद मेल और फीमेल दोनों की मृत्यु हो जाती है। प्रोटोप्टेरस ये एक लंग फिश है, फेफड़े वाली मछली है। इनमें जो मेल है वो दलदली घासों के आधार पर अंडाकार गड्ढे या सुरंग का निर्माण करता है जिन्हें हम पिट या बरो कहते हैं। और मेल के द्वारा निर्मित इस पिट या बरो में अनेक फीमेल आ आकर के क्रमशः अपने अंडे रिलीज करती हैं और उन अंडों को मेल फर्टिलाइज भी करता है और इन फर्टिलाइज एग की रक्षा और सुरक्षा मेल उन अंडों से शिशुओं के बाहर आने तक पूरी तरह से करता है। लेपिडोसायरन फिश, इसमें मेल मड में ही एक एल के आकार की टनल या बरो का निर्माण करता है और इस टनल या बरो में फीमेल अपने अंडे देती है तथा उन अंडों को मेल फर्टिलाइज भी करता है और मेल ही उन अंडों की तब तक रक्षा और सुरक्षा करता है जब तक अंडों से हैच करके शिशु बाहर नहीं निकल आते हैं। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि जो टनल या एल शेप्ड बरो बनाया गया है, मेल बार-बार उस बरो के बाहर निकलता है और बाहर निकल करके अपने मुंह में वायु को भरता है या वायु को निगलता है और निगलने के बाद वह वापस पुनः उसी टनल या एल शेप्ड बरो के अंदर चला जाता है। जब वह ऐसा करता है तो उसके द्वारा निगली हुई हवा उनके रूपांतरित पेक्टोरल फिन की ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से अंडों तक पहुंचती है। अर्थात अंडों के आसपास जो पानी होता है उस पानी में ऑक्सीजन की लेवल को बनाए रखने में मेल लेपिडोसायरन की यह क्रिया महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इसलिए अंडों को समुचित रूप से ऑक्सीजन मिलते रहती है। साइक्लोप्टेरस फिश, यह चट्टानों पर बने हुए जो प्राकृतिक होल हैं, दरार इत्यादि हैं, उनको नेस्ट के रूप में उपयोग करती है और फीमेल इन्हीं दरार या होल्स में अपने अंडे देती है। जो फर्टिलाइज एग होते हैं वो इन्हीं चट्टानों पर चिपके हुए होते हैं। अंडे देने के बाद फीमेल वहां से चली जाती है और मेल उन अंडों की रक्षा और सुरक्षा करते हैं और साथ ही साथ मेल अपने पेक्टोरल फिन को अंडों के करीब इस उपस्थित रहते हुए वो लगातार पानी की तरंगें भी पैदा करता है और इन पानी की तरंगों के द्वारा उन होल्स में जो ऑक्सीजन युक्त पानी है वो निरंतर पहुंचते रहता है। PARENTAL CARE की तीसरी विधि यह डायरेक्ट मेथड है और इसे हम कहते हैं concealing eggs and young ones, अर्थात अंडों और शिशुओं को अपने शरीर के पास रखना या शरीर पे छिपा करके रखना। इसकी भी अनेक विधियां हैं। पहला, कॉइलिंग अराउंड द एग्स, अंडों के चारों ओर कुंडली बना करके उनकी रक्षा और सुरक्षा करना। फोलिस मेल फिश ये फर्टिलाइज एग को एक मास के रूप में एकत्रित करती है, एक समूह के रूप में एकत्रित करती है और उनके चारों ओर वो एक कुंडलित बना करके, कॉइल बना करके निरंतर बैठे रहती है और इस एग मास की वह मेल तब तक सुरक्षा करता है जब तक उनमें हैचिंग होकर के शिशु बाहर नहीं आ जाते हैं। कभी-कभी फोलिस में यह भी देखा गया है कि फर्टिलाइज एग को वो किसी मोलस्क के द्वारा बॉटम पर बनाए गए पिट या गड्ढे के अंदर भी सुरक्षित छोड़ देते हैं और मेल इसके बाहर बैठा हुआ उसकी रक्षा और सुरक्षा करता है। दूसरी विधि है eggs attached to the cephalic hook. Kurtus male fish, इसके सिर के अगले के हिस्से पर जो डॉर्सल फिन की स्पाइन है वो एक हुक के समान उभरी हुई होती है। जैसे ये मेल कुर्टस फिश है, ये इसका डॉर्सल फिन है, तो इस डॉर्सल फिन का सामने का जो हिस्सा होता है वो एक हुक के समान रचना के रूप में उभरा हुआ होता है। मेल फर्टिलाइज एग को इसी हुक और सिर के मध्य में स्थित पाउच में या खाली स्थान में छुपा करके रखता है, उन्हें सुरक्षित रखता है। तो जो एग मास होते हैं वो एग मास इसी स्थान पर रखे जाते हैं। मेल उन एग मास को मुख्य रूप से दो समूहों में बांट करके रखता है और ये दोनों के दोनों समूह परस्पर एक दूसरे से एक पतले धागे के द्वारा जुड़े हुए होते हैं और इस धागे के माध्यम से तैरते समय भी ये अंडे शरीर से पूरी तरह चिपके हुए होते हैं और वो इस पाउच से बाहर नहीं निकलते हैं, सुरक्षित रहते हैं। इस चित्र में हम देख पा रहे हैं ये हुक जैसी रचना है और ये पाउच वाला हिस्सा है और इसी पाउच के अंदर एक मांस रखे हुए हैं। और इस तरह की जो पेरेंटिंग है, अंडों को शरीर के साथ रख करके सुरक्षा देना, इसे ही हम काउंसलिंग एग्स कहते हैं। और इस तरह का जो पाउच है वो मेल फिश में ही देखने को मिलता है। तीसरा, eggs kept in brood pouches. Brood pouch को हम शिशुधानी भी कह सकते हैं। पाइप फिश सिग्नेंथस एग को जो कि फर्टिलाइज होते हैं, उनमें फीमेल एग को फर्टिलाइज कराने के बाद वह अपने ओविडक्ट को फीमेल के सॉरी मेल के शरीर के वेंट्रल साइड पर स्थित जो ब्रूड पाउच है उसमें फीमेल अपने ओविडक्ट में फर्टिलाइज हुए एग को स्थानांतरित कर देती है और इस तरीके से मेल के ब्रूड पाउच में वो अंडे सुरक्षित रहते हैं और ये अंडे वहाँ तब तक सुरक्षित रखे जाते हैं जब तक उनमें से हैचिंग होकर के जो शिशु है वो बाहर नहीं आ जाते हैं। तो यहाँ पर ब्रूड पाउच एक स्पेशल सेक के रूप में रचना होती है जो मेल में पाई जाती है और इस तरह पेरेंटिंग का या CARE का जो काम होता है वो मेल के द्वारा होता है। दूसरा उदाहरण सी हॉर्स, जिसको हिप्पोकैम्पस कहते हैं। हिप्पोकैम्पस में भी मेल के बॉडी के वेंट्रल साइड पर ये ब्रूड पाउच पाया जाता है। फीमेल अंडों को फर्टिलाइज होने के बाद उन अंडों को इसी मेल के शरीर के वेंट्रल साइड पर विकसित ब्रूड पाउच के अंदर छोड़ देती है और इसी ब्रूड पाउच में अंडों के भीतर शिशुओं का विकास होता है। और जब अंडे पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं वो इस ब्रूड पाउच में बने एक सुराख के माध्यम से बाहर निकल करके पानी में स्वतंत्र हो जाते हैं। यह जो ब्रूड पाउच है वास्तविक रूप से मेल में उसका जो पेल्विक फिन है उसका रूपांतरण होता है। तो यहाँ पर भी सी हॉर्स में मेल में ब्रूड पाउच पाया जाता है और मेल ही पेरेंटिंग का कार्य करता है। Eggs in mouth cavity. Arius fish ये अंडों को फर्टिलाइज होने के बाद मेल उन फर्टिलाइज एग को अपने माउथ कैविटी या बक्कल कैविटी में हैचिंग होने तक पूरी तरह से सुरक्षित रखता है और चूंकि उसके माउथ में एग रखे हुए होते हैं इसलिए इस पूरी पेरेंटिंग की अवधि में वह भोजन ग्रहण करना भी बंद कर देता है। इस चित्र में हम देख पा रहे हैं ये एग्स हैं जो इनकी माउथ कैविटी पे रखे हुए हैं, तो मेल ही यहाँ पेरेंटिंग का कार्य करता है। Eggs and young ones in mouth cavity. Tilapia में फीमेल अंडों के फर्टिलाइजेशन के पश्चात उसे अपने माउथ कैविटी के अंदर रख लेती है और अंडों के भीतर शिशुओं का विकास भी इनके माउथ कैविटी में रखे गए अंडों के भीतर ही होता है और इस तरह अंडे माउथ कैविटी में सुरक्षित रहते हैं। जब माउथ कैविटी में रखे गए अंडों के भीतर शिशुओं का विकास पूरा हो जाता है, वो शिशु हैच करके माउथ कैविटी से मदर के शरीर के बाहर पानी में आकर के स्वतंत्र हो जाते हैं लेकिन शरीर से बाहर आने के बाद भी वो जो शिशु होते हैं वो शिशु मदर के शरीर के आसपास ही रहते हैं और जैसे ही किसी तरह का डिस्टरबेंस या खतरा होता है, माउथ मदर की खुल जाती है और जो शिशु होते हैं वो वापस मदर के माउथ कैविटी में वापस लौट जाते हैं। तो इस तरह एग और यंग वंस दोनों को माउथ कैविटी में रख करके जो फीमेल तेलपिया है वह उनकी रक्षा, सुरक्षा और पेरेंटिंग करती है। यहाँ ध्यान रखेंगे, जब एग्स फीमेल के माउथ कैविटी पे रखे हुए होते हैं उस दरमियान फीमेल भी भोजन ग्रहण करना बंद कर देती है। एग्स इन इंटेगुमेंट्री कप्स, त्वचा की सतह पर छोटे-छोटे कप्स बने हुए होते हैं, पिट बने हुए होते हैं, उन्हें ही इंटेगुमेंट्री कप कहा जाता है। कुछ FISHES जैसे कि एस्प्रीडो और अन्य मछलियां, इनमें फीमेल फर्टिलाइज एग को, फीमेल फर्टिलाइज एग्स को अपने एब्डोमेन के वेंट्रल साइड पर स्थित कोमल स्पॉन्जी इंटेगुमेंट्री कप में एक-एक करके रखते चली जाती हैं और इस इंटेगुमेंट्री कप में जो एग्स होते हैं वो स्टॉक या छोटी सी डंडी के द्वारा मजबूती के साथ जुड़े हुए होते हैं और इन्हीं कप्स के भीतर अंडों में शिशुओं का विकास पूर्ण होता है और पूर्ण विकसित हुए शिशु हैचिंग करके अंडे से बाहर निकल जाते हैं और पानी में स्वतंत्र हो जाते हैं। इस चित्र में हम देख सकते हैं ये फीमेल FISH के वेंट्रल साइड पर एक इंटेगुमेंट्री पाउच है और इस पाउच में ये बहुत सारे कप बने हुए हैं और इन कप्स में ये एग रखे हुए हैं और एग ये छोटे से स्टॉक या डंडी के द्वारा इस पिट या कप से मजबूती के साथ जुड़े हुए होते हैं और इन्हीं एग्स के भीतर हम देख रहे हैं ये शिशुओं का विकास हो रहा है और शिशु जब पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं ये एग को ब्रेक करके हैच करके बाहर पानी में निकल करके स्वतंत्र हो जाते हैं। मरमेड पर्स, मरमेड पर्स ये एक तरह का पर्स जैसी लचीली संरचना है जिसका स्वाद डिस्टेस्टफुल होता है, इसलिए दूसरे तरह के जो जलीय जंतु होते हैं वो इन्हें नहीं खाते हैं। साइलियम जो कि ओविपेरस शार्क है, अंडे देने वाली शार्क है, यह अपने अंडों को मरमेड पर्स में देती है। तो मरमेड पर्स जो हैं वो वास्तविक रूप से फीमेल फिश द्वारा स्रावित करके बनाई गई एक हॉर्नी प्रोटेक्टिव एक कैप्सूल या पर्स जैसी रचना होती है। फीमेल फर्टिलाइज एग को इन्हीं मरमेड पर्स के भीतर सुरक्षित रख देती है और यह पर्स फीमेल के शरीर से पृथक होकर के पानी में तैरते हुए अपने लंबे लचीले धागे नुमा रचना जिसे टेंड्रिल कहते हैं उसके द्वारा समुद्र में स्थित जो वनस्पतियां हैं उनसे जाकर के अटैच हो जाती हैं और इन्हीं पर्स के भीतर शिशुओं का विकास होता है। और जब शिशु पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं वो पर्स को तोड़ करके ब्रेक करके वो बाहर आकर के पानी में स्वतंत्र हो जाते हैं। इस चित्र में हम देख रहे हैं कि ये मरमेड पर्स है, जो बैग जैसी रचना है ये मरमेड पर्स है और इसके अंदर ये फर्टिलाइज एग रखा हुआ है और इस पर्स में ये धागे जैसी रचना दिखाई दे रही है। ये धागे जैसी रचना ही टेंड्रिल कहलाती है और यही टेंड्रिल है जो इस मरमेड पर्स को किसी जलीय घास इत्यादि के साथ वो अटैच करने में मदद करती है। और हम यह भी देख पा रहे हैं कि इस पर्स के अंदर ये शिशु का विकास भी हो रहा है और जब शिशु पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं ये इस पर्स को ब्रेक करके वहां से बाहर पानी में आकर के स्वतंत्र हो जाते हैं। तो अलग-अलग FISHES में अलग-अलग आकार के मरमेड पर्स का निर्माण होता है। यहाँ पर कुछ अलग फिशियों, FISHES के मरमेड पर्स के आकार की जानकारी दी गई है। ये काइमेरा में मरमेड पर्स का आकार होता है, ये स्केट में होता है और इसी तरह से ये कैटफिश में भी होता है। और हम देख पा रहे हैं इसमें ये धागे जैसी रचना टेंड्रिल्स होती हैं जो इसे एक्वेटिक वेजिटेशन में अटैच करने में सहायक होती हैं। विविपेरिटी, शिशुओं को जन्म देना। बहुत सारी FISHES ऐसी हैं जो शिशुओं को जन्म देती हैं। उदाहरण के तौर पर स्कॉलियोडॉन, गैम्ब्यूसिया, स्वॉर्ड टेल इत्यादि FISHES फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट दोनों इंटरनल होता है। तो अंडों का फर्टिलाइजेशन फीमेल फिश के शरीर के अंदर होता है और वो अंडे फीमेल फिश के शरीर के अंदर ही रहते हुए उनके भीतर शिशुओं का जन्म होता है। और शिशुओं के जन्म के उपरांत फीमेल उन शिशुओं को अपने शरीर से बाहर रिलीज कर देती है और इस तरह से शिशुओं का जन्म होता है। तो जन्म देने की इस प्रक्रिया को विविपेरिटी कहा जाता है। यहाँ पर यह ध्यान देना आवश्यक है कि जो शिशु होते हैं वो मदर के शरीर के अंदर जब स्थित रहकर विकसित होते रहते हैं तो उनका जो पोषण होता है वो योक सेक प्लेसेंटा के द्वारा होता है। अर्थात जैसे हम मान लें कि यह शिशु है जिसका विकास मदर के शरीर के अंदर हो रहा है, ये मदर के शरीर के यूटेरस का भाग है, तो ये प्लेसेंटा इस मदर के यूटेरस की दीवार से इस विकसित होते हुए भ्रूण को जोड़ करके रखता है और इसी भाग को कहा जाता है प्लेसेंटा। और इसी प्लेसेंटा के माध्यम से शिशु का पूरी तरह से पोषण होता है। और इस तरह यदि हम विविपेरिटी को देखें तो हम ये कह सकते हैं कि यह पैतृक रक्षण के उच्चतम स्तर को प्रदर्शित करता है। ये शार्क के भीतर विकसित होते हुए शिशुओं का चित्र है और ये बोनी फिश, अस्थिमय FISHES के मदर के शरीर के अंदर विकसित होते हुए शिशुओं का चित्र है। तो शिशुओं का विकास मदर के शरीर के अंदर होता है और उसके पश्चात शिशुओं का जन्म होता है। इस प्रक्रिया को विविपेरिटी कहा जाता है। लास्ट हम देखें ओवो विविपेरिटी। तो यह जो ओवो विविपेरिटी है यह एक ट्रांजिशनल फेज को दिखाती है, अर्थात यह ओविपेरस या अंडे देना और विविपेरस शिशु को जन्म देना, इन दोनों की मध्य अवस्था को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर भी फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट फीमेल के शरीर के अंदर ही होता है और जो फीमेल के यूटेरस के भीतर जो अंडे रखे गए हैं उनके भीतर शिशुओं का विकास होता है। यहाँ ध्यान देना जरूरी है कि यह ओवो विविपेरिटी विविपेरिटी से कैसे पृथक है। जब ये अंडे मदर के शरीर के भीतर यूटेरस में रखे हुए होते हैं तो उन अंडों के बाहर की ओर कवच या शेल उपस्थित होता है और ये शेल वाले जो अंडे होते हैं वो यूटेरस के अंदर ही रहते हैं और शिशुओं का विकास भी अंडे के भीतर ही मदर के शरीर के भीतर यूटेरस में होता है और इस तरह शिशु का विकास अंडे के भीतर ही होता है तथा अंडों के भीतर पूर्ण विकसित शिशु एक शेल को तोड़ करके, यह बात महत्वपूर्ण है, एक शेल को तोड़कर यूटेरस से बाहर आकर के जन्म ले लेता है, उसका बर्थ होता है। यहाँ पर यह ध्यान देना जरूरी है कि ओवो विविपेरिटी में योक सेक प्लेसेंटा के द्वारा विकसित होते हुए भ्रूण का पोषण नहीं होता है। और दूसरा, यूटेरस के अंदर या शरीर के अंदर अंडों को केवल सुरक्षित रखा जाता है, उन्हें सुरक्षा दी जाती है। तो यह जो प्रक्रिया है यह ओवोविविपेरिटी कहलाती है और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है नर्स शार्क। आइए हम PARENTAL CARE के मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में देखते हैं। PARENTAL CARE से जो मेरिट्स हैं, फायदे हैं, वो इस तरह से हैं। Increase the chances of development, अंडों के भीतर विकास के अवसर बढ़ जाते हैं क्योंकि अंडे सुरक्षित रहते हैं। दूसरा, improve the chances of survival, जो शिशु बाहर की ओर निकलते हैं उन शिशुओं की देखभाल होने के कारण से उनके जीने के अवसर भी बढ़ जाते हैं। और तीसरा, provide suitable environment for development and growth, अंडों और शिशुओं को उनके विकास के लिए अनुकूल वातावरण भी इससे उपलब्ध होता है। क्या-क्या डीमेरिट्स हैं वो हम देखें, क्या-क्या हानियां हैं। स्ट्रेसफुल फॉर पेरेंट, लंबे समय तक अपने अंडों और शिशुओं की पेरेंटिंग करने की यह जो प्रक्रिया है वो पेरेंट्स के लिए काफ़ी स्ट्रेसफुल या तनावकारी होता है। दूसरा, reduce the growth of the parent, बहुत सारी FISHES पेरेंटिंग में बहुत सारा वक्त लगाती हैं और इसलिए उन्हें भोजन करने का भी पर्याप्त अवसर नहीं मिलता है। इसके कारण से उन पेरेंट्स की जो ग्रोथ होती है वो रुक जाती है या उसकी रफ्तार रिड्यूस हो जाती है, धीमी हो जाती है। तीसरा, decrease the survival of the parents, कुछ केसेस में पेरेंटिंग करते समय क्योंकि FISHES भोजन भी ग्रहण नहीं करती हैं, स्ट्रेसफुल भी रहती हैं, इसलिए उनमें जीने के जो अवसर होते हैं, पेरेंट्स में स्वयं के जीने के जो अवसर होते हैं वो भी घट जाते हैं, उनमें कमी हो जाती है। और नेक्स्ट है increase the next breeding time, fishes लंबे समय तक पेरेंटिंग करने के कारण से उनमें जो अगला ब्रीडिंग टाइम या ब्रीडिंग पीरियड या ब्रीडिंग सीजन होता है वो पोस्टपोन्ड हो जाता है, आगे बढ़ जाता है, वो स्थगित हो जाता है। तो ये कुछ इसकी हानियां भी होती हैं। कुछ और भी बातें हम इस संदर्भ में देखें। अदर इम्पैक्ट, पेरेंटिंग के दरमियान पेरेंट्स का जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। साथ ही साथ बहुत सारी FISHES के व्यवहार में भी परिवर्तन हो जाता है और पेरेंटिंग के दरमियान वो बहुत ज़्यादा आक्रामक, आक्रामक या एग्रेसिव हो जाती है।
क्वेश्चन नंबर परीक्षा में जो प्रश्न महत्वपूर्ण है वो इस तरह से हैं। What is parental care? Name the types of parental care in fishes with examples. Second, write note on nesting and parental care in fishes. Third, describe the indirect parental care in fishes. And last, जो एसे टाइप निबंधात्मक है, write an essay on parental care in fishes. ये विषय वस्तु हमने जिन स्रोतों से लिया है उनके नाम इस तरह से हैं। धन्यवाद।